तो आज की वीडियो में बात करेंगे हम algebra के प्रश्नों की। algebra के प्रश्नों को आप दो से तीन सेकंड में ही हल कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जब भी आपको क्वेश्चन दिया रहा होगा x plus one upon x equal to four हो तो x square plus one upon x square दिया रखा है। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब यहाँ पर x की पावर दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो या फिर छः हो, तो उन प्रश्नों को कैसे Solve करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। दोस्तों मैं आपको एक बता दूं कि इसमें जब यहाँ पर प्लस दिया गया है और यहाँ पर भी प्लस दिया गया है, तो देखिए प्लस और प्लस ये होता है दोस्तों माइनस। अब आप कहेंगे सर प्लस प्लस तो प्लस होता है, लेकिन algebra के प्रश्नों को जब आप Solve करेंगे short TRICK से तो वहाँ पर प्लस प्लस माइनस रहेगा, ये आप ध्यान रखिएगा। और देखिए माइनस माइनस दिया जाएगा तो ये रहेगा आपका प्लस, और माइनस और प्लस दिया जाएगा तो ये रहेगा आपका प्लस। ठीक है दोस्तों, ये आपका ध्यान रखना है, यही नियम है आपके। प्लस प्लस माइनस होगा, माइनस माइनस प्लस रहेगा, माइनस प्लस प्लस हो जाएगा। बस आप इतना याद रखिए और उसके बाद इस टाइप के सभी प्रश्नों को आप हल कर देंगे। देखिए इसकी जो ट्रिक है वो क्या है, ट्रिक है आपकी n square n square plus minus दो। ठीक है दोस्तों, ये आपकी ट्रिक है, ये आपकी ट्रिक है। अब देखिए एन क्या है, ये जो संख्या दे रखी है यहाँ पर ये है आपकी एन। ठीक है, तो आप इसे इसमें रख दीजिए। देखिए चार का करेंगे स्क्वायर, ठीक है, प्लस माइनस दो, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह। अब देखिए प्लस आएगा यहाँ पर या फिर माइनस आएगा, हमने आपको बताया है प्लस प्लस होता है माइनस, तो यहाँ पे भी प्लस है और यहाँ पे भी प्लस है, तो इसका मतलब क्या आएगा, माइनस आएगा। जब दोनों प्लस होते हैं तो माइनस आता है, तो इसका मतलब माइनस आएगा और कर दिया हमने दो, तो सोलह में से जब दो जाएंगे तो कितना आ जाएगा, चौदह, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही ईजी है। जब यहाँ पर आपको दो दिया गया है पावर में तो आपको ये ट्रिक काम करती है। जब तीन दिया गया हो तो कौन सी ट्रिक काम करेगी, चार दिया गया हो तो कौन सी ट्रिक काम करेगी। तो पूरा वीडियो आप देखते रहिए, ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, देखिए x minus one upon x equal to four, और यहाँ पर भी प्लस है और यहाँ माइनस है। तो अभी हमने आपको बताया प्लस प्लस माइनस होता है और माइनस और प्लस आपका प्लस होता है, ये हमने आपको बताया। तो देखिए ट्रिक क्या थी आपकी दोस्तों, स्क्वायर वाले में, दो पावर वाले में एन का स्क्वायर प्लस माइनस दो, ये ट्रिक थी आपकी। तो एन आपका कितना दे रखा है, चार, तो चार का कर देंगे स्क्वायर। अब ठीक है, यहाँ पे माइनस है और यहाँ प्लस है, तो क्या आएगा दोस्तों, माइनस और प्लस का हमने बताया प्लस आएगा, तो यहाँ पर आप कर दीजिए प्लस और कर दीजिए दो। ठीक है, अब इसे आप Solve कर लीजिए, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह आएगा, प्लस दो कर देंगे कितना हो जाएगा? अट्ठारह। और यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। बहुत ही इजी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना, दो से तीन सेकंड में ही आप algebra के इन प्रश्नों का आंसर कर देंगे। बस आपको याद रखना है, ये जो होता है ये आती है आपकी एन, एन का स्क्वायर कर दीजिए। और इन सबसे ज़रूरी बात है दोस्तों, आपको एक चिन्ह याद रखना, यहाँ पर आपका प्लस है, यहाँ भी प्लस है तो माइनस रहेगा, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है तो आपका प्लस रहेगा, लेकिन जब दोनों तरफ माइनस रहेगा तो आपका प्लस रहेगा। बस ये चिन्ह आपको याद रखना है, उसके बाद इन्हें करना बहुत ही आसान है। अब देख लेते हैं दोस्तों, जब यहाँ पर क्यू दे रखा होगा तब कैसे होगा। अगला है x plus one upon x equal to two हो तो x की power three plus one upon x की पावर थ्री इक्वल टू what, यहाँ क्या आएगा दोस्तों, ये क्यूब वाला है तो इसकी अलग ट्रिक है, स्क्वायर वाला था तो उसकी एन की पावर दो थी, क्योंकि वहाँ पर पावर भी दो होती थी, लेकिन यहाँ पर पावर तीन है तो यहाँ पर भी पावर तीन रहेगी। देखिए एन की पावर तीन प्लस माइनस, ठीक है, plus minus three into n, ये दोस्तों आपका फॉर्मूला मान लीजिए, चाहे आप इसे ट्रिक समझ लीजिए, इसी से आपका ये क्यूब वाला सरल हो जाएगा। तो देखिए करते हैं इसे, देखिए एन कितना दे रखा है आपका, एन दे रखा है आपका दो, एन दो है तो यहाँ पर दो का स्क्वायर कीजिए, दो का क्यूब कीजिए क्योंकि थ्री दे रखा है, दो का क्यूब। अब देखिए प्लस करेंगे या माइनस, यहाँ पर देखिए प्लस है, यहाँ भी प्लस है, तो प्लस प्लस कितना होता है, हमने बताया प्लस प्लस माइनस होता है, तो यहाँ पर आप माइनस कर दीजिए, कर दिया। तो तीन का करेंगे एन में, तो एन कितना दे रखा है दोस्तों हमारा, दो दे रखा है, तो तीन का एन में कर देंगे दो में, तो तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। डायरेक्ट कर देते हैं या फिर मैं भी लिख देता हूँ, थ्री इंटू एन कितना दे रखा है दो, एक स्टेप और बढ़ा देता हूँ, बढ़ा दिया। अब इसे Solve कर लेंगे, दो की पावर थ्री कितना होता है, दो की पावर थ्री होता है दोस्तों आठ, तो हम यहाँ पर आठ लिख लेंगे, लिख लिया। माइनस का तीन दूनी छः हो जाएगा तो माइनस का छः कर देंगे। अब इसे Solve करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ में से छः जाएगा तो दो, यही दोस्तों हमारा आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही ईजी है। जब आपका स्क्वायर वाला दे रखा होगा यहाँ पे तो आपको क्या करना है, एन का स्क्वायर प्लस माइनस दो कर देना है। क्यूब दे रखा होगा तो एन का cube plus minus three into, इसमें एक स्टेप और बढ़ जाता है, एन से मल्टीप्लाई हो जाता है थ्री का, बस इतना बढ़ जाता है, अब पूरा वही रहता है। यहाँ पर दो देंगे, यहाँ दो है तो यहाँ पर दो होगा, प्लस माइनस थ्री है तो थ्री होगा, लेकिन थ्री वाले में क्या होगा, एन से एक बार और मल्टीप्लाई हो जाएगा। दोस्तों अब देखिए पावर जब यहाँ पे दो तीन से भी ज़्यादा दे रखी हो तब कैसे इसे Solve करेंगे, उसे भी आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है x plus one upon x equal to three हो तो x की पावर देखिए यहाँ पर फोर दे रखी है, प्लस वन अपॉन एक्स की पावर फोर इक्वल टू what, ये दे रखा है। तो इसे कैसे करेंगे दोस्तों, जो ट्रिक है इसकी बिल्कुल वही है जो स्क्वायर वाली थी, बिल्कुल वही ट्रिक है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज है, वो देख लीजिए चेंज क्या है। दोस्तों एक्स की पावर यहाँ पर फोर दे रखी है तो हम इसे क्या करेंगे, टू इंटू टू में ब्रेक कर लेंगे। टू इंटू टू कितना होता है, फोर होता है, तो टू इंटू टू में हम इसे ब्रेक कर लेंगे तो यहाँ पर एक्स की पावर टू बचेगी। तो इसे बिल्कुल उसी तरीके से करेंगे। देखिए यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, तो क्या होगा हमारा माइनस रहेगा। तो एन कितना दे रखा हमारा थ्री, तो एन का क्या करेंगे, देखिए थ्री का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, क्योंकि पावर अभी यहाँ पे दो है, चार पावर मत मानिए, टू इंटू टू में ब्रेक कर ली तो पावर यहाँ पर आप दो मानिए, तो पावर कितनी होगी दो, प्लस प्लस माइनस रहेगा तो माइनस कर दिया। अब देखिए दो ही करेंगे माइनस, क्योंकि स्क्वायर वाले में दो ही माइनस करते थे तो दो कर दिया। अब देखिए तीन का स्क्वायर कितना होता है नाइन, माइनस कर देंगे दो तो कितना बचा सेवन, सेवन बचा दोस्तों। स्क्वायर वाले में यही हमारा आंसर हो जाता था, लेकिन इसमें एक स्टेप और बड़ा है, वो ये है जो सात आया है, इस सात की पावर रख दीजिए ये वाला दो, इस सात की पावर रख दीजिए ये वाला दो रख दिया, सात की पावर जब ये वाला दो रख देंगे और इसी दो को माइनस कर देंगे बिल्कुल इसी की तरह, ठीक है। इस वाले इसकी पावर दो रखा, दो को माइनस किया, सात की पावर दो रखेंगे और दो को ही इसमें से आप माइनस कर देंगे, क्योंकि प्लस प्लस माइनस होता है, माइनस कर देंगे तो इसे कर दीजिए। सात की पावर कितना होता है दो, फोर्टी नाइन, माइनस जब दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन में से दो माइनस जाएगा तो फोर्टी सेवन, यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। जब आपकी पावर चार दे रखी हो तो बस आपको क्या करना है, टू इंटू टू में ब्रेक कर लीजिए। ब्रेक करने के बाद आपका आंसर यहाँ तक आ जाएगा। उसके बाद ये जो दो बचा है, सात की पावर इसी दो को रख दीजिए और इसी को आप माइनस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब देखेंगे दोस्तों ये कंसेप्ट तो आपको क्लियर हो गया होगा। आप देखेंगे जब पावर पाँच दे रखा हो उसे कैसे करना है। अगला क्वेश्चन है x plus one upon x equal to three हो तो एक्स की पावर देखिए यहाँ पर फाइव दे रखा है और पूछा गया है। तो दोस्तों इसे भी हम ब्रेक करेंगे, जैसे फोर को ब्रेक किया था तो इसे कैसे ब्रेक कर सकते हैं। देखिए टू प्लस थ्री में ब्रेक होगा ये तभी तो पाँच होगा, टू इंटू टू में तो ब्रेक होगा नहीं ना थ्री में ब्रेक होगा, टू प्लस थ्री में ब्रेक होगा तब ये हमारा पाँच होगा। तो दोस्तों हमें अभी हमने देखा था जब फोर पावर आई थी तो यहाँ पर टू इंटू टू में ब्रेक किया तो दो लिया था, इसमें क्या करेंगे, इसमें भी दो लेंगे। हमेशा आपको छोटी वाली लेनी होगी संख्या, तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आपको छोटी वाली संख्या लेनी होगी। तो ये छोटी वाली ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो लेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा, तो स्क्वायर वाले फॉर्मूले से यह Solve हो जाएगी। तो स्क्वायर वाला फॉर्मूला क्या है, एन की पावर दो रखिए, एन का स्क्वायर प्लस माइनस दो, ठीक है दोस्तों, अब हो जाएगा। इसे अब करना आसान है। तो एन कितना है तीन, तीन की पावर दो, अब देखिए यहाँ प्लस यहाँ प्लस तो माइनस आएगा, माइनस का दो कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन तिया नौ, नौ माइनस दो कितना आ गया सेवन। ठीक है दोस्तों, ये आ गया आपका सेवन। यहाँ पर देखिए एन हमारा थ्री दे रखा है, एन हमारा थ्री दे रखा है, थ्री ले लेंगे। दो था पहले हमने दो लिया तो पावर दो रखी थी, इस बार तीन लेंगे तो पावर तीन रखेंगे, ये आप याद रखिएगा दोस्तों। पहली बार ही हम छोटी संख्या लेते हैं, बाद में बड़ी वाली संख्या लेते हैं, तो एन हमारा थ्री दे रखा है और यहाँ पर देखिए थ्री है तो इस बारी पावर हम थ्री लेंगे, तो पावर ले ली थ्री। ठीक है दोस्तों, प्लस प्लस कितना होगा दोस्तों, माइनस होगा, माइनस कर दिया। अब देखिए जब पावर थ्री रहती है, हमने दूसरा क्वेश्चन बताया था, जब पावर थ्री रहती है तो एन का मल्टीप्लाई हो जाता है एक बारी, ये हम आपको पहले बता चुके हैं। थ्री को ही माइनस करेंगे और एन से आपका मल्टीप्लाई करेंगे तो एन दे रखा है आपका थ्री, ये हो गया दोस्तों इतना। अब देखिए जब इसका क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन होता है, तो नाइन को माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका अठारह। लेकिन एक आया आपका सात और एक आया आपका अठारह। पहले वाला Solve किया था दो की पावर को तो सात आया था, तीन को Solve किया तो अठारह आया। अब इसे Solve करना है, अभी आगे इनमें से कोई भी आंसर नहीं है, तो इसका आगे करने का क्या तरीका है देखिए, ये किया था हमने स्क्वायर वाला, स्क्वायर वाला मल्टीप्लाई करना आपको क्यूब से, ये तो क्यूब वाला है और ये किया था मल्टीप्लाई वाला, तो मल्टीप्लाई कर देंगे क्यूब से, ठीक है दोस्तों, मल्टीप्लाई कर देंगे क्यूब से और माइनस कर देंगे उसमें से एन, ठीक है। तो स्क्वायर कितना है हमारा सात, मल्टीप्लाई करना है हमें क्यूब से तो हमारा अठारह निकल के आया है क्यूब, माइनस कर देंगे एन कितना है थ्री, इसको कर देंगे माइनस। अब देखिए सात का जब अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, अठारह सत्ते होता है एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस हो जाएगा, माइनस कर देंगे थ्री तो ये हो जाएगा आपका वन टू थ्री, यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। दोस्तों थोड़ा टाइम लगा है इसे समझाने में, लेकिन ये क्लियर हो गया होगा आपका बिल्कुल। सबसे पहले दो को Solve कीजिए, दो स्क्वायर रखिए, फिर तीन स्क्वायर रखे Solve कीजिए, दोनों निकल के आ जाएंगे अलग अलग, फिर दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करके एन को माइनस कर देंगे तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। जनरली तरीके से करेंगे तो बहुत लंबा मेथड हो जाएगा, आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो दो से तीन सेकंड में ही आप कर देंगे। अब देखते हैं दोस्तों जब पावर छः दे रखा हो तब कैसे करना है। अगला क्वेश्चन है x plus one upon x equal three हो तो एक्स की पावर सिक्स। देखिए यहाँ पर एक्स की पावर सिक्स दे रखी है, तो हम इसे क्या करेंगे, इसको भी ब्रेक कर लेंगे। तो इसे कैसे ब्रेक कर लेंगे दोस्तों, टू इंटू थ्री में ब्रेक कर लेंगे तो हमें सिक्स मिल जाएगा। तो टू इंटू हमने थ्री में से ब्रेक कर लिया पावर को, तो जो पहली पावर रखेंगे वो दो लेंगे, मतलब स्क्वायर वाले ट्रिक से ये Solve हो जाएगा। वही कर लेंगे दोस्तों। स्क्वायर वाले में क्या होता है, एन, एन कितना दे रखा है थ्री, पावर कितनी रखेंगे दो, क्योंकि स्क्वायर वाला बन गया। अब देखिए यहाँ भी प्लस है, यहाँ भी प्लस है, तो माइनस आ जाएगा, आ गया दोस्तों। अभी क्या करना होगा, माइनस का फिर दो कर देंगे, इसी को माइनस कर देंगे, कर दिया दोस्तों। अब देखिए थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन, नाइन में से माइनस कर देंगे दो, कितना आ जाएगा सेवन, ठीक है दोस्तों, सेवन आ गया। अब देखिए हमने जो आपको बताया था टू इंटू टू वाले में जो सेवन आया था उसी का स्क्वायर किया था, क्योंकि दू-, दूसरी पावर भी दो थी, लेकिन यहाँ पर दूसरी पावर थ्री है, तो ये क्यूब वाले में चला जाएगा, जो क्यूब वाले तरीके से हमने करके दिखाया था। तो क्यूब वाले तरीके में क्या था, एन रखेंगे हम, एन हमारी कितनी है, जब टू इंटू टू था तो सेवन की पावर स्क्वायर रखा था, दूसरी वाली संख्या दो थी, यहाँ तीन है तो तीन रखेंगे, तो सात का कर देंगे क्यूब। तो दोस्तों ये हो गया हमारा क्यूब वाला। तो क्यूब वाले में क्या था, यहाँ भी प्लस यहाँ भी प्लस, तो माइनस का थ्री कर देंगे, ठीक है, थ्री कर दिया, इंटू सेवन कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब इसे Solve करना आसान है। जब हमारा दो वाला था दोस्तों, जब इंटू टू इंटू टू का था तो हमारा क्या था दोस्तों, यहाँ पर जब हमने मल्टीप्लाई किया था तो दो से किया था, लेकिन यहाँ पर सेवन से करेंगे क्योंकि जो एन निकल के आया है हमारा वो सेवन ही तो है। जो हमारा एन निकल के आया है यहाँ पे स्क्वायर करने के बाद मल्टीप्लाई करने माइनस करने के बाद जो सेवन है तो सेवन से ही मल्टीप्लाई करें, नया एन हमारा सेवन बन गया है तो सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब इसे करना आसान हो गया। देखिए सात का क्यों होता है तीन सौ तैंतालीस, ठीक है, सात तिया होता है इक्कीस। अब तीन सौ तैंतालीस में से जब आप इक्कीस माइनस कर देंगे तो तीन में तो एक जाएगा तो दो, चार में से दो जाएगा फिर दो, और यहाँ पर आ जाएगा आपका तो तीन सौ बाईस, यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आपको क्या करना है, जब यहाँ पर पावर ज़्यादा दे रखी है उसे ब्रेक कीजिए। पाँच में दे रखी हो तो टू प्लस थ्री में ब्रेक कर लीजिए, छः में दे रखी है तो टू इंटू थ्री में कर लीजिए, और जो यहाँ पर आती है क्यूब वाली आएगी तो उसे आप पावर क्यूब ही रखेंगे और उसके बाद आप Solve बड़ी आसानी से कर देंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।